कोई भी Android Studio अगर आप लेते हैं तो ये डर खतम हो जाता है कि भाई किसी भी वायर को कट करना पड़ेगा इसमें जितनी भी थी मैं वो यूज कर पाएंगे शायद इस चीज को पसंद भी करते होंगे डिवाइस इंफोर्मेशन में हमें देखता है कि ये वालकम बेक दोस्तों कारम्यूजिकम में आपका हार देख स्वागत है आज हम लेके आये हैं आपके लिए एक ऐसा स्टीरियो जिसके अंदर कार पले वायरलेस है दो 32 में है क्या प्रोसेसर है वो भी दिखाऊंगा साती सात इसका जो बजट रहेगा वो रहेगा 9 से 10 अजार रुपए क्योंकि according to price हमने काफी सारे प्रोडेक्ट कवर किये अगर आपको 4 से 5 जार की रेंज में कोई स्टीरियो चाहिए अगर किसी कंपनी का प्रोडेक्ट चाहिए तो बहुत सारी कंपनीयों की प्लेलिस्ट भी है तो वो भी आप चेक आउट कर सकते है और अगर बात करें आपके experience की तो आपने जो भी स्टीरियो इंस्टॉल किया है उसका system info comment box में लिखना कि भाई इस system info पे इस्टीरियो का output यह है quality यह है और review भी आप दे सकते हैं जिससे कि हमारे viewers को profit हो कि हाँ जैनुवन review customer feedback हमें मिलता है Car Music अपके YouTube चैनल पे तो चलिए check out करते हैं इस product को So guys आप देखेंगे यहाँ पे proper stereo fit हो चुका है EON के अंदर और कोई भी Android stereo अगर आप लेते हैं तो यह डर खतम हो जाता है कि भाई किसी भी wire को cut करना पड़ेगा Just plug and play wiring हो जाती है अगर आपने Car Music अपके YouTube चैनल पे वीडियोज देखे होंगे तो आपको पता होगा कि मैं कितना जादा technical चीजों को बताता हूँ बहुत सारे installation किये हैं तो आप देख सकते हैं अभी इस studio का review करते हैं और देखते हैं क्या कुछ features मिलेंगे तो अभी studio start हो चुका है कुछ इस तरीके की theme आपको मिल जाएगी information आप देखिए device information के अंदर क्या लिखा हुआ है video pause करके read कर ले न यहाँ पर 432 GB लिखा हुआ है लेकिन जब हम जाते हैं CPU Z के अंदर यह देखो तो यहाँ पर हमें क्या देखता है यह देखो यह देखो device information में हमें देखता है कि यह 4096 MB है बट यहाँ पर आपको सिर्फ 24 MB से कम है इसके अंदर दिख रहा है लेकिन मेरा मानना है कि यह सिर्फ 232 GB है जबकि इसमें 4 GB लिखके आता है तो यह चीज निकाल दो दिमाग से कि भई कोई आपको 9-10,000 रुपई की range में Apple CarPlay के साथ आपको 432 देगा नहीं आएगा भाई प्राइज ही नहीं है बाकि DSP model मिल इस particular product के अंदर क्योंकि यह customer ने review भी करके मुझे बताया था तो यह जैड लिंक पे जब क्लिक करेंगे तो आपका screen mirroring और आपका Apple CarPlay Android Auto है वो connect हो जाता है अब चलते है वीडियो quality पे तो वीडियो quality के अगर बात करें तो वीडियो quality आपको HD मिल जाती है 4K भी चलता है लेक एक वीडियो बनाया था तो car music अपके YouTube चैनल को subscribe करके वो देख लेना कि कैसे keep it light on होती है अब बात करें theme की तो theme में जो यह car दिख रही है आपको यह देखो तो जब headlight on off करेंगे तो screen की light थोड़ी कम होगी और यह kilometer भी चलेंगे और यहाँ पे light जो गाड़ी के अंदर होत लेते हैं जब भी आप subscription वगरा लेते हैं तो system थोड़ा सा slow हो जाता है मैं यह नहीं बोलूँगा कि बहुत हैं करता है लेकिन हाँ थोड़ा सा slow हो जाता है speed पर आपको फर्क दिखेगा तो यह है वाकी video quality मैंने दिखाई दी picture in picture इसके इंदर आपको देखने को मिली जाती ह और 32 जैनुएन इंफोर्मेशन इसका होता है तो भई 34 नहीं है यह आपके पास अगर कोई stereo है तो उसमें भी आप CPU जैट डाउनलोड करके check कर सकते हैं कि आपको 34 नहीं मिलेगा 34 जो जैनुएन सिस्टम होता है वो भी हम आपको दिखाएंगे एक दिन उसके लिए आपको का कर देना जिससे की वीडियो आपको देखने को मिल जाएं अभी audio output चेक कर लेते हैं तो भाई sound quality आप चेक कर सकते हैं यह output है इसका So guys आपने देखा TS9 जिसके अंदर Apple CarPlay भी था अगर बात करें TS9 नॉर्मल स्टीडियो की तो उसका प्राइज भी मैंने आपको बताया था साथ 8,000 में मिल जाता है लेकिन अगर बात करें एपल CarPlay की तो उसका प्राइज आपको आठ से 10,000 के बीच में मिलेगा अगर आपको TS10 प्रो पसंद आ रहा है तो भाई वो जरूर लेना क्योंकि इससे अपडेट वर्जन है स्पीड अच्छी है और स्मूध भी है साउंड आउटपुट की बात करें तो भाई साउंड ब्लास्टर भी है QLED भी है और जो डिस्पले की क्वालिटी है उसमें आपको पिक्चर के जो कलर से हैं वो भाई काफी true देखने को मिल जाते हैं अबर दिया गया उस पर कॉल कर लेना इसी तरीके से प्रॉपर फिटमेंट के साथ सब भी कार्स के स्टीडियो मिल जाते हैं